क्या वाकई मौजूदा पंचायत चुनाव के परिणाम में फेरबदल किया जा रहा है? क्या वाकई प्रत्याशियों और अधिकारियों की मिलीभगत से जीतने वाले प्रत्याशी को हरा दिया जाता है और हार रहे प्रत्याशी को जीत का प्रमाण पत्र दिया जा रहा है? क्या वाकई चंद भ्रष्ट और लापरवाह अधिकारी देश की संवैधानिक संस्था निर्वाचन आयोग की स्वच्छता और निष्पक्षता को कलंकित कर रहा है? नमस्कार, मैं हूं मुकेश सिंह और अभी आप मेरे साथ देख रहे हैं न्यूज़ 19। आज मैं ऐसे सवाल लेकर क्यों आया हूं, तो सबसे पहले आप एक ऑडियो सुनिए, फिर आगे चर्चा को बढ़ाएंगे।
चुनाव का सिंबल हमको भेज दीजिएगा।
जी जी जी।
कौन सा सिंबल क्या है आपका?
ढोलक है, ढोलक है, दो नंबर पर है।
हाँ हाँ दो नंबर वाला भेज दीजिएगा, हम जिताने का गारंटी हमारा है, बात खत्म है ना, क्या चिंता की बात।
आ, अभी भेज देते हैं।
हाँ वो भेज दीजिए। और कहाँ है अभी मुन्ना बाबू?
गांव में है, पंचायत में अभी निकले हैं घर से।
हमारा आपके साथ घरेलू संबंध है, याद रखिए, ठीक?
जी जी जी, एकदम एकदम sir sir
आप तीनों ब्लॉक का टेंडर भी आपको दिला देते भगना को कह करके, ठीक है? जो है रेडी रहिए आप चार ब्लॉक में।
sir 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 sir.
और अगले बार भी हम लोग मुखिया बनाए सोलह में, इस बार भी हम, अब मेरा आशीर्वाद है तो बनवे ना करिएगा वो।
जी जी, एकदम एकदम सर, एकदम एकदम।
उसका किसी को पता नहीं लगे, खाली सिंबल भेज दीजिए, ठीक है?
जी सर सर सर।
और आपका अंदाजा कितना है, कितना वोट आपको होगा?
ए पंद्रह सोलह सौ वोट मिलेगा।
एक अंदाजा, फिर भी रिस्क क्यों लीजिएगा? हाँ
हाँ हाँ।
रिस्क क्यों लीजिएगा, ठीक है? अपना दो अढ़ाई सौ तीन सौ मैनेज कर देंगे आपको, ठीक है?
हम्म हम्म। जी जी सर, ठीक है सर, ठीक है सर।
वो खाली हमको भेज दीजिए, सिंबल भेज दीजिए आप जल्दी, ठीक।
भेज देते हैं सर, भेज देते हैं। ठीक है, प्रणाम।
अभी जो ऑडियो आप सुन रहे थे उससे यह स्पष्ट जाहिर होता है कि एक मुखिया प्रत्याशी किसी उच्चाधिकारी से बात कर जिताने की सेटिंग कर रहे हैं और वह अधिकारी भी यह कह रहे हैं कि आप निश्चिंत रहिए, आपको जिताने की गारंटी लेते हैं हम। और अधिकारी यह भी कह रहे हैं कि पिछली बार भी हम जिताए थे ना आपको, तो इस बार भी हम आपको जिताएंगे, आप सिर्फ अपना सिंबल भेज दीजिए, आपसे तो मेरा पारिवारिक संबंध रहा है। हालांकि इस ऑडियो की पुष्टि मैं नहीं करता हूं, लेकिन मिली जानकारी के अनुसार छपरा जिले के एकम्बा प्रखंड अंतर्गत देवपुरा पंचायत चुनाव में मुखिया पद की प्रत्याशी गुड़िया देवी के पति मुन्ना शाही और किसी उच्चाधिकारी के बीच की बातचीत का ये ऑडियो है। आपको बता दूं कि देवपुरा पंचायत में मतदान 29 अक्टूबर को कराया गया और 2 नवंबर को चुनाव परिणाम घोषित किया गया, जिसमें मुन्ना शाही की पत्नी गुड़िया शाही ने जीत भी दर्ज की। जबकि ऑडियो से यह भी स्पष्ट होता है कि बात करने वाला प्रत्याशी अपनी हार को लेकर बहुत चिंतित है। उनकी शैली इस बात को जाहिर करती है कि वो चुनाव हार रहे हैं,
सर।
और आपका अंदाजा कितना है, कितना वोट आपको होगा?
ए पंद्रह सोलह सौ वोट मिलेगा।
एक अंदाजा, फिर भी रिस्क क्यों लीजिएगा? हाँ
हाँ हाँ।
रिस्क क्यों लीजिएगा, ठीक है? अपना दो अढ़ाई सौ तीन सौ मैनेज कर देंगे आपको, ठीक है?
हम्म हम्म। जी जी सर, ठीक है सर, ठीक है सर।
वो खाली हमको भेज दीजिए, सिंबल भेज दीजिए आप जल्दी, ठीक।
भेज देते हैं सर, भेज देते हैं।
लेकिन वो चुनाव जीत गए।
Audio में की गई बातचीत से जाहिर होता है कि पंचायत चुनाव में फेरबदल करने की के लिए सेटिंग की गई है और पिछले चुनाव में भी मुन्ना शाही जीत दर्ज करने के लिए अधिकारियों से सेटिंग किया था, यह भी ऑडियो से स्पष्ट होता है। सेटिंग किए जाने की बात इसलिए सही साबित होता नजर आ रहा है क्योंकि 13 अक्टूबर को मधेपुरा जिले के कुमारखंड प्रखंड अंतर्गत इसराइन बेला पंचायत के मतगणना में हुई गड़बड़ी को लेकर प्रतिद्वंदी प्रत्याशी अशोक मेहता ने मतगणना के दौरान ही गड़बड़ी का विरोध किया था और आपत्ति जाहिर करते हुए बीडीओ, एसडीएम और डीएम सहित निर्वाचन आयोग को भी शिकायत किया कि सीसीटीवी फुटेज दिखाया जाए। हालांकि अशोक मेहता को अनशन पर बैठना पड़ा और अनशन के पांच, पांच दिन अनशन करने के बाद अशोक मेहता को टीपी कॉलेज में 4 नवंबर को बुलाया गया है सीसीटीवी फुटेज देखने के लिए एसडीएम के द्वारा।
चार तारीख को जो है आप लोग टीपी कॉलेज में जो भी आपके काउंटिंग एजेंट, कैंडिडेट और आपके जो लीगल एक्सपर्ट हैं उसके साथ आइए, वहाँ जो है आपको बिल्कुल जो है वीडियोग्राफी दिखाई जाएगी, ठीक है।
खैर जो भी होगा मामले में मैं आपको आगे दिखाऊंगा, लेकिन इधर मुरलीगंज प्रखंड के भतखोरा पंचायत के मुखिया पद की गिनती 26 अक्टूबर को की गई थी, जहां मतों की गिनती के बाद जीतने वाले प्रत्याशी रानी सिंह के पति रतन सिंह के द्वारा स्वीकारोक्ति बयान में भी इस बात की गवाही दे रहा है कि वाकई उन्होंने जीतने के लिए काउंटिंग हॉल में ही सेटिंग किया था। सुनिए जरा उनके वीडियो को, वो क्या कह रहे हैं।
कहलिए तू जो बाहर अनाउंस कर माला पिन, लेकिन माला पिन के सर्टिफिकेट हम लेबो, तू अनाउंस कर। अंतिम में कहलकै चौदह नंबर का बक्सा टूटा हुआ था, आ ठीक है तोड़बेलिए हमें जाके। एना ई सब काउंटिंग में हम बक्सा ठीक है तोड़बा के काउंटिंग करबा लेलिए। कहलिए तोरा आरके नहीं रह, हम अपन आगू दौड़ के जाके खा लेलिए।
कहलियै लागै छौ लागै छै मियाँके पानि पिअ पड़तै।
बेटी जो तू हमरा से केना जीतेबी काउंटिंग हॉल में? हमारा आदमी सेट रहे काउंटिंग हॉल में पूरा। हमें फाड़ पीटे रहियै, हमें बुझै रहियै भतखोरा से दू तीन सौ वोट गेलै ओकरा, हमें हारि जेबै, ई हम जानै रहियै जे जितना हमें जोड़लियै यऽ तीन सौ वोट से हम हारि जेबै।
हाँ। हाँ।
तब हम करलियै सेटिंग ने।
पंचायत चुनाव के ये तीनों मामले, पहला कुमारखंड प्रखंड के इसराइन बेला पंचायत की, दूसरा मुरलीगंज प्रखंड के भतखोरा पंचायत की और तीसरा छपरा जिले के एकम्बा प्रखंड के देवपुरा पंचायत के, ये तीनों मामले जांच का विषय है। लेकिन इस तरीके के मामले कहीं ना कहीं चुनावी प्रक्रिया और चुनाव आयोग के प्रति अधिकारियों की विश्वसनीयता पर सवाल जरूर उत्पन्न करती है कि क्या वाकई मौजूदा पंचायत चुनाव के परिणाम में फेरबदल किया जा रहा है क्या वाकई प्रत्याशियों और अधिकारियों की मिलीभगत से जीतने वाले प्रत्याशी को हरा दिया जाता है और हार रहे प्रत्याशियों को जीत का प्रमाण पत्र दिया जा रहा है? क्या वाकई चंद भ्रष्ट और लापरवाह अधिकारी देश की संवैधानिक संस्था निर्वाचन आयोग की स्वच्छता और निष्पक्षता को कलंकित कर रहा है? इस वीडियो में इतना ही। इस तीनों मामले पर अधिकारियों द्वारा क्या-क्या कार्रवाई होती है और क्या निर्णय आते हैं वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। इसलिए न्यूज़ 19 के यूट्यूब चैनल को सब सब्सक्राइब कर लें और फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो अवश्य कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।